हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ किरण, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ हरी चटनी। इसके बिना तो समोसा, चाट, टिक्की, बड़े सभी अधूरे हैं। तो इस तरह हम बनाकर तैयार करेंगे बिल्कुल होटल रेस्टोरेंट जैसे चटनी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए देख लेते हैं कि हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ हमने लिया है आधा कटोरी पुदीना पत्ता है। तो यहाँ हमने लिया है एक कटोरी धनिया पत्ता, आधा चम्मच सफ़ेद नमक, आधा चम्मच काला नमक, दो बड़ा चम्मच दही। मैंने यहाँ रोस्टेड जीरा लिया है एक चम्मच, और हमने यहाँ यहाँ लिया है एक चम्मच चाट मसाला, तीन हरी मिर्च। आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो और ले सकते हैं। एक इंच अदरक कटा हुआ, तीन लहसुन की कलियाँ। अगर आपको लहसुन नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ हमने लिया है एक जार। अब हम इसमें डाल देंगे सारे पुदीने को। सच मानिए इसका जो टेस्ट है लगेगा आपको एकदम होटल और रेस्टोरेंट जैसा आपको टेस्ट इसका आएगा। तो यहाँ हम डाल देंगे सारे धनिया पत्ता भी। तो इस तरह से हम डालेंगे सभी को। ये हमने डाल दिया है धनिया पत्ता। अब हम यहाँ डालेंगे रोस्टेड जीरा, चाट मसाला, नमक, सादा नमक, काला नमक, अदरक, हरी मिर्च। आप अपने अनुसार से हरी मिर्च कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप ज़्यादा हरी मिर्च डालें। अब हम यहाँ डाल देंगे दही और यहाँ लहसुन। लहसुन डालने से इसका भी टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। तो आप एक बार इस तरह से बनाकर ज़रूर देखें, आपको भी इसका बहुत अच्छा टेस्ट लगेगा। तो इस तरह से हम जार का ढक्कन लगाएंगे और इसे हम पीसेंगे। तो अब हम यहाँ दो चम्मच पानी ऐड कर देंगे। अब हम इसे अच्छे से एकदम पेस्ट बना लेंगे महीन सा। तो ये देखिए हमारा पेस्ट बनकर तैयार है। तो अब हम इसे एक सर्विंग बोल पर निकाल लेंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा चटनी बनकर तैयार है। बिल्कुल होटल रेस्टोरेंट जैसा चटनी है। इसे आपका बहुत अच्छा टेस्ट लगेगा खाने में। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। तो इस तरह से हम बनाकर तैयार किया है। ये बहुत ही स्वादिष्ट चटपटा सा चटनी बनकर तैयार है। आप भी इस तरह से बनाएं। तो इस तरह से अगर आपको मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।